हलो फ्रेंट आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल से स्वागत है आज मैं आपकी लिए आलू के पराठे की रेसिपी लाई हूँ यह आलू का पराठा मैंने नए तरीके से बनाया है आप भी इस तरह से एक बार इस आलू के पराठे को बना के ट्राइज जरूर कीजिएगा पसंद आएंगे और फ्रेंट्स रेसेपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्स्क्राइब करें तो चलिए हम इन पराठों को बनाना शुरू करते हैं यह मैंने लिया है इस कप के माप से दो कप गेहू का आठा मैंने कप से मापा है आपको जितना बनाना हो उसे साथ से आप इस आठे को कटोरी से भी माप के ले सकते हैं अब ये मैंने लिये हैं उबले हुए दो आलू आलू को हम इस तरह के ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे आपने आलू के पराठे कई बार बनाए होंगे और इस तरीके से एक बार आप आलू के पराठे को बना के प्राइ कीजिएगा बहुत टेस्ती और सौफ्ट बनते हैं जटपट बनके त्यार हो जाते हैं तो ये देखे मैंने सारे आलू को किसके ले दिया है अब इसमें डालेंगे स्वात के अंुसार नमक, आधा चम्मच जीरा पावडर, आधा चम्मच सफेद वाले तिल, आधा चम्मच धनिय का पावडर और एक चम्मच लाल मिर्च आप तीखा जितना पसंद करते हैं उसके एक ओरडिंग आप इसमें लाल मिर्च डालें आपको कम तीखा पसंद है तो आप इसमें आधा चम्मची लालमिस का पाउडर एट करें मैंने इसमें एक चम्मच डाला है और ये आधा चम्मच हल्दी का पाउडर और अब डालेंगे धनिया की पत्ती बारी काटके और अब सारी चीजों को मिला लेंगे आलू में मौश्चर होता है उसी के साथ ही हम आठे को पहले मिक्स करेंगे और जर्रत के हिसाब से फिर पानी डालके से गूठेंगे इस तरह से आप आलू के पराठे को सुबब शुब नाष्ते के लिए या फिर टिपिन के लिए भी जलदीसे बनाके तयार कर सकते हैं बहुत कम समय में जटपड बनने वाला ये नाष्टा है फटा फट बनके तयार हो जाता है तो यह देखे मैंने आलू के साथ पूरे आटे को मिक्स कर लिया है अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका डो बनाएंगे यह देखे मैंने इसका इस तरह से चपाती की तरफ दो लगा लिया है इसे बहुत ज्यादा टाइट नहीं करना है और नहीं बहु 15 मिनट के लिए रैस के लिए रख देते हैं तो चली हमने आठे को रैस के लिए रख दिया है तो जब तक हम पराठे के साथ खाने वाली लसून की चट्नी बना लेते हैं इसके लिए मैंने 8 से 10 लसून की कलिया ली है एक चम्मच सफेद वाले तील लिये हैं एक चम्मच जी दरदरा मिक्सी में पीछ लिया है आप चाहे तो डारेक्ट मुमफली को भून के भी ले सकते हैं और अब डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च यह थोड़ी सी कम तीखी वाली लाल मिर्च ली है मैंने आपको तीखा ज्यादा पसंद है तो आप लाल मिर्च की कॉंटिटी सकते हैं यह मैंने एक चम्मच ली है और मैंने लिये थोड़े से सुखे नारियल के टुकड़े तोटे शोटे तोड़ लिये हैं आपके पास सुखा नारियल नहीं है तो आप नारियल का बूरा भी डाल सकते हैं इसमें एक चम्मच और डालेंगे स्वात के अनुसार नमक औ बिना पानी के हम इसे पीशेंगे ये देखें मैंने इसे मिक्सी के जार्म डार के पीश लिया है इसे हमें बिना पानी के इस तरह से सुखा ही पीशना है इस तरह से आप एक बार आलू के पराठे के साथ ये चटनी बना के ट्रैस जरू कीजिएगा इस चटनी को आप कई दिन पर रखे हुए थोड़ा टाइम भूग गया है अब इसमें मैं डाल रहे हूं एक चम्मच टेल और इसको थोड़ा सा एक बर और अच्छे से मसल लेंगे और इसमें से एक लोई तोरेंगे आपको पराथे जितने बड़े बनाने हो उतनी बड़ी लोई लेके इसके पराथे ब बेल लेंगे इसे रोटी की तरह पतला बनाना चाहते हैं तो पतला बना सकते हैं या फिर थोड़े से मोते इस तरह से देखे, मैंने इसके पराठे इस तरह की इसकी ठीकनेस रखी है, इस तरह से आप इसके पराठे बेल सकते हैं, यह देखिए तो चलिए हमारे आलू का पराठा बन गया है अब इसको हम सेक लेते हैं तो चलिए गैस पर मैंने इस पैन को रखा है इसमें डालेंगे पराठा और अब इसको दोनों तरफ से उलटते पलटते हुए तेल लगा के सेक लेंगे इसमें आप तेल, घी, बटर अपनी चॉइस से जो लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं तो यह देखें पराठे को मैंने दोनों तरफ से उलट पलटके देखें सेक लिया है तो यह हमारा आलू का पराठा बन के तयार है देख सकते हैं आप इतने जट पर बहुत जल्दी बन गया हमारा यह आलू का पराठा तो इसी तरह से हम और पराठे भी बना के तयार कर लेते हैं तो यह देखें मैंने सारे पराठे बना लिये हैं आप देख सकते हैं इतने सौफ्ट पराठे बने हैं इस तरह से आप भी एक बार आलू के पराठा बनाकर जरूर कीज़ेगा तो चलिए इस जर्व हम सरव कर लेते हैं यह लसन की सूखी चटनी है तो यह देखिये फ्रेंट्स मैंने पराठो को सरूर कर लिया है इस चत्नी के साथ एक बार आप इस तरह से आलो के पराठे बना के ट्रास जरू कीजिएगा तो चलिए रेसेपी पसंद आया तो कमेंट करके बताइए कि ये पराठे आपको कैसे लगे तो चलिए हम फिर मिलेंगे एक और नई रेसेपी के साथ अगले वीडियो में